नमस्कार दोस्तों, मैं Devendra kumar trivedi आज जो आपको चैप्टर पढ़ा रहा हूँ उस चैप्टर का नाम है राजस्थान की लोक देवियाँ। इस चैप्टर में लगभग सभी राजस्थान की लोक देवियाँ का समाहार किया गया है तथा सिक्स से ट्वेल्थ तक व अन्य सभी पुस्तकों का समावेश करके एक ऑथेंटिक ज्ञान आपको देने का प्रयास किया गया है। अगर आपको अच्छा लगता है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें व लाइक करें तथा अगर आप इस चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो सब्सक्राइब करें। आओ दोस्तों देखते हैं राजस्थान की लोक देवियाँ। लोक देवियों में सबसे पहले देखते हैं करणी माता। करणी माता जन्म विक्रम संवत 1444 में। जन्म विक्रम संवत 1444 में। आसोज सुदी सप्तमी को। आसोज सुदी सप्तमी को। जन्म स्थान सुआप ग्राम जोधपुर। जन्म स्थान सुआप ग्राम जोधपुर। वंश चारण वंश का कीनिया वंश। वंश चारण वंश में कीनिया वंश। पिता मेहाजी महाराज। पिता मेहाजी। माता देवलबाई। माता देवलबाई। इष्ट देवी बीकानेर के राठौड़ों की। इष्ट देवी बीकानेर के राठौड़ों की। कुल देवी चारणों की। कुल देवी चारणों की। जन्म नाम रिद्धिबाई। जन्म नाम रिद्धिबाई। अवतार आवड़ माता ओब्लिक जगत माता का अवतार मानी जाती हैं। अवतार आवड़ माता ओब्लिक जगत माता का अवतार मानी जाती है। पुत्र गुलाब कंवरी के पुत्र लाखन जी को गोद लिया। पुत्र गुलाब कंवरी के पुत्र लाखन जी को गोद लिया। इनके मंदिर में पाए जाने वाले सफ़ेद चूहों को काबा कहा जाता है। मंदिर में पाए जाने वाले सफ़ेद चूहे को काबा कहा जाता है। इनके मंदिर को मठ कहा जाता है। इनके मंदिर को मठ कहा जाता है। इनको सफ़ेद चील के रूप में भी जाना जाता है। इनको सफ़ेद चील के रूप में भी माना जाता है। विवाह साठिया गांव के देपाजी बिट्ठू से इन्होंने विवाह किया, लेकिन बाद में अपने पति का विवाह अपनी बहन गुलाब कंवरी से करवा दिया। विवाह साठिया गांव के देपाजी बिट्ठू से किया तथा बाद में अपने पति का विवाह अपनी बहन गुलाब कंवरी से करवा दिया।
करणी माता की इष्ट देवी तेमड़ा जी यानी आवड़ माता मानी गई है, जिनका मंदिर देशनोक में है। करणी माता की इष्ट देवी तेमड़ा जी यानी आवड़ माता मानी गई है, जिनका मंदिर देशनोक में है। नेहड़ी मंदिर से कुछ दूर स्थित स्थान जहां करणी माता सर्वप्रथम रही थी, वो नेहड़ी नामक स्थान था। नेहड़ी मंदिर से कुछ दूर स्थित स्थान जहां करणी करणी माता सर्वप्रथम रही, उसे नेहड़ी नामक स्थान कहा जाता है। महत्वपूर्ण तथ्य, इंपॉर्टेंट पॉइंट। करणी माता को चूहों की देवी तथा मंदिर को चूहों का मंदिर कहते हैं। करणी माता को चूहों की देवी तथा मंदिर को चूहों का मंदिर कहते हैं। पुगल के राव शेखा को युद्ध में विजय दिलाई थी। पुंगल के राव शेखा को युद्ध में विजय दिलाई थी। गोधन हरण करने वाले राव कान्हा का कान्हा का वध किया। गोधन हरण करने वाले राव कान्हा का वध किया। करणी माता के मुख्य दरवाजे के पास करणी माता के ग्वाले दशरथ का देवरा है। करणी माता के मुख्य दरवाजे के पास करणी माता के ग्वाले दशरथ का देवरा है। यहीं पास में सावन भादवा नामक दो कढ़ाइयाँ हैं। यहीं पास में सावन भादवा नामक दो कढ़ाइयाँ हैं। करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में है। करणी माता का मंदिर देशनोक बीकानेर में है। यहाँ का प्रवेश द्वार बीकानेर के चांदमल टड्डा के द्वारा बनवाया गया था। यहाँ का प्रवेश द्वार बीकानेर के सेठ चांदमल टड्डा के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट, यहाँ का किवाड़, सोने के किवाड़ अलवर के महाराजा बख्तावर सिंह के द्वारा बनाए गए हैं। करणी माता के मंदिर के किवाड़ सोने के किवाड़ है जो अलवर के महाराजा बख्तावर सिंह के द्वारा बनाए गए हैं। मेहरानगढ़ दुर्ग की नींव अपने हाथों से करणी माता ने रखी। मेहरानगढ़ की दुर्ग की नींव करणी माता ने अपने हाथों से रखी। बीकानेर शहर की नींव करणी माता ने रखी। देशनोक की स्वयं करणी माता ने स्थापना की। बीकानेर शहर की नींव करणी माता ने रखी। देशनोक की स्थापना स्वयं करणी माता ने की। विक्रम संवत पंद्रह सौ पचानवे की चैत्र शुक्ला नवमी को घिनेरू की तलाई नामक स्थान पर करणी माता ने महाप्रयाग कर लिया। विक्रम संवत पंद्रह सौ पचानवे।
चैत्र शुक्ला नवमी को घिनेरू की तलाई नामक स्थान पर करणी माता ने महाप्रयाग कर लिया। और दोस्तों, ये होती है अपनी एक लोक देवी जिनका नाम था करणी माता। नेक्स्ट लोक देवी देखते हैं, जीण माता। नेक्स्ट देवी जीण माता। मूल नाम जवंती बाई। मूल नाम जवंती बाई। मंदिर निर्माण पृथ्वीराज चौहान प्रथम के शासन काल में राजा हट्टड़ द्वारा एक हजार चौंसठ ईस्वी में करवाया। पृथ्वीराज चौहान प्रथम के शासन काल में राजा हट्टड़ द्वारा एक हजार चौंसठ ईस्वी में करवाया। हर्ष पर्वत से प्राप्त शिलालेख के अनुसार यह बात पता चलती है। हर्ष पर्वत से प्राप्त शिलालेख के अनुसार यह बात पता चलती है। पिता धनराय जी चौहान, पिता धनराय जी चौहान, भाई हर्ष जिन्हें शिवगण भेरू माना जाता है, जिनका मंदिर काजल सीकरा पहाड़ी पर स्थित है। भाई हर्ष, इन्हें शिवगण भेरू माना जाता है, इनका मंदिर काजल सिकरा पहाड़ी पर स्थित है। गीत सबसे लंबा, सबसे लंबा गीत जीण माता का है। जीण माता के उपनाम इन्हें मीणों की कुलदेवी, चौहानों की कुलदेवी, शेखावाटी की लोकदेवी, मधुमक्खियों की देवी कहा जाता है। जीण माता के उपनाम इन्हें मीणों की कुलदेवी, चौहानों की कुलदेवी, शेखावाटी की लोक देवी व मधुमक्खियों की देवी कहा जाता है। मूर्ति अष्टभुजा युक्त है। मूर्ति अष्टभुजा युक्त है। मंदिर में बकरे के कान की बलि तथा ढाई प्याला शराब का सेवन करवाया जाता है। मंदिर में बकरे की कान की बलि तथा ढाई प्याला शराब का सेवन करवाया जाता है। करुण रस जो कि चिरंजा कहलाता है। करुण रस जो कि चिरंजा कहलाता है। सारंगी वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। सारंगी वाद्य यंत्र का प्रयोग किया जाता है। चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में यहाँ मेला लगता है। चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में यहाँ मेला लगता है। तथा तथा चतुर्दशी को हर्ष मेला भरता है। तथा चतुर्दशी को हर्ष मेला भरता है। औरंगजेब ने मंदिर में चांदी के छत्र चढ़वाए थे। औरंगजेब ने मंदिर में चांदी के छत्र चढ़वाए थे।
ये होती है जीण माता। अब देखते हैं नेक्स्ट लोक देवी आई जी माता। नेक्स्ट लोक देवी आई जी माता। अवतार, इन्हें नव दुर्गा का यानी मानी देवी का अवतार माना जाता है। अवतार, इन्हें नव दुर्गा का यानी मानी देवी का अवतार माना जाता है। जन्म विक्रम संवत चौदह सौ बहत्तर ईस्वी भादवा सुदी बीज शनिवार को हुआ। जन्म विक्रम संवत चौदह सौ बहत्तर ईस्वी भादवा सुदी बीज शनिवार को हुआ। जन्म स्थान अंबापुर गुजरात। जन्म स्थान अंबापुर गुजरात। बचपन का नाम जीजी बाई। बचपन का नाम जीजी बाई। पिता बीका डाबी। पिता बीका डाबी। गुरु रामदेव जी। गुरु रामदेव जी। पंथ आई पंथ की स्थापना की। पंथ आई पंथ की स्थापना की। आई पंथ में ग्यारह नियम बनाए जाते हैं, जिनको ग्यारह गांठों द्वारा एक धागा बनाया जाता है, जिन्हें पुरुष व महिलाएँ धारण करते हैं। 1521 विक्रम संवत में इस पंथ की स्थापना की गई। आई पंथ में ग्यारह नियम बताए जाते हैं, जिनको एक धागे में ग्यारह गांठ बांधकर दर्शाया जाता है, जिनको पुरुष व महिलाएँ बांधते हैं। इस आई पंथ की स्थापना 1521 विक्रम संवत में हुई। बेल आई पंथ के प्रचार की गाड़ियों को कहते हैं। बेल आई पंथ के प्रचार की गाड़ियों को कहते हैं। पंथ का प्रथम दीवान गोविंद दास जी राठौड़ इसके प्रथम दीवान थे। आई पंथ के प्रथम दीवान गोविंद दास जी राठौड़ इसके प्रथम दीवान थे। वर्तमान दीवान माधो सिंह जी। वर्तमान दीवान माधो सिंह जी। कुलदेवी सिरवी जाति की। कुलदेवी सिरवी जाति की। यह लोग मंदिर को दरगाह कहते हैं। सिरवी जाति के लोग मंदिर को दरगाह कहते हैं।
तथा बिलाड़ा में समाधि स्थल को बडेर कहा जाता है। आईजी माता के बिलाड़ा में समाधि स्थल को बडेर कहा जाता है। मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में। मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में। यहाँ मूर्ति नहीं है तथा मंदिर में दीपक की ज्योति है, जिससे केसर टपकती है, जिसका उपयोग इलाज के लिए किया जाता है। मंदिर बिलाड़ा जोधपुर में है, जहाँ मूर्ति नहीं है तथा मंदिर में दीपक की ज्योति है, जिससे केसर टपकती है, जिसका उपयोग इलाज के रूप में किया जाता है। प्रवेश निषेध। इसके मंदिर में गुज्जर जाति प्रवेश नहीं कर सकती। आईजी माता के मंदिर में गुज्जर जाति प्रवेश नहीं कर सकती। मेला हर महीने की शुक्ल द्वितीया को। आईजी माता का मेला हर महीने की शुक्ल द्वितीया को। और ये होती है नेक्स्ट लोक देवी जिनका नाम था आईजी माता। नेक्स्ट देखते हैं आशापुरा माता। नेक्स्ट देखते हैं आशापुरा माता। मंदिर का निर्माण लक्ष्मण जी ओब्लिक लाखन सिंह चौहान ने विक्रम संवत एक हजार अड़तीस में। आशापुरा माता का मंदिर का निर्माण लक्ष्मण जी ओब्लिक लाखन सिंह चौहान ने विक्रम संवत एक हजार अड़तीस में नाडोल में मंदिर बनवाया। नाडोल में मंदिर बनवाया। कुलदेवी नाडोल के चौहानों की। कुलदेवी नाडोल के चौहानों की। आशापाल वृक्ष चौहानों का आराध्य वृक्ष माना जाता है। आशापाल वृक्ष चौहानों का आराध्य वृक्ष माना जाता है। अन्य मंदिर भंडोच में विग्रह राज द्वितीय ने मंदिर बनवाया। भंडोच में विग्रह राज द्वितीय ने मंदिर बनवाया। नंबर दो मोदरा जालोर में। नंबर दो मोदरा जालोर में।
जालोर के चौहान शासकों की कुलदेवी तथा इन्हें मोदरा माता, महोदरी माता, बड़े उदरवाली माता भी कहते हैं। वर्तमान में स्थापित मूर्ति एक हजार साल पुरानी है। दीपावली के अवसर पर यहाँ गरबा नृत्य किया जाता है। मोदरा जालोर के चौहान शासकों की कुलदेवी तथा इन्हें मोदरा माता, महोदरी माता, बड़े उदरवाली माता कहते हैं। वर्तमान में स्थापित मूर्ति एक हजार साल पुरानी है। दीपावली के अवसर पर यहाँ गरबा नृत्य किया जाता है। नंबर तीन, आसलपुर जयपुर में वासुदेव चौहान के पुत्र माणक राव के द्वारा मंदिर का निर्माण कराया गया। नंबर तीन, आसलपुर जयपुर, वासुदेव चौहान के पुत्र माणक राव के द्वारा मंदिर का निर्माण कराया गया। नंबर चार, पोकरण जैसलमेर, बिस्सा जाति के लोगों की कुलदेवी है। नंबर चार, पोकरण जैसलमेर, बिस्सा जाति के लोगों की कुलदेवी है। नंबर पाँच, यह भंडारियों व जाड़ेजों की भी कुलदेवी मानी जाती है। नंबर पाँच, यह भंडारियों व जाड़ेजों की भी कुलदेवी मानी जाती है। नेक्स्ट, इस माता की उपासक अपने हाथ में मेहंदी नहीं लगाते। आशापुरा माता को मानने वाले या उपासक अपने हाथ में मेहंदी नहीं लगाते। आशापुरा माता का वर्णन मार्कंडेय पुराण में किया गया है। आशापुरा माता का वर्णन मार्कंडेय पुराण में किया गया है और ये होती है आशापुरा माता। अब देखते हैं नेक्स्ट लोक देवी स्वांगिया माता। स्वांगिया माता पूर्वज सड़वा शाखा के चारण। पूर्वज सड़वा शाखा के चारण। अवतार आयण माता का अवतार आयण माता का कुलदेवी जैसलमेर के भाटी राजवंश की कुलदेवी जैसलमेर के भाटी राजवंश की। इनकी याद में मांड क्षेत्र जैसलमेर में सात मंदिरों का निर्माण करवाया गया।
इनकी याद में मांड क्षेत्र जैसलमेर में सात मंदिरों का निर्माण कराया गया। नंबर एक, काला डुंगराय मंदिर। निर्माण उन्नीस सौ अट्ठानवे में महारावल जवाहर सिंह के द्वारा। इनका नाम डुंगरेचिया माता तथा मंदिर काला डुंगराय कहलाता है। नंबर एक, काला डुंगराय मंदिर। निर्माण उन्नीस सौ अट्ठानवे में महारावल जवाहर सिंह द्वारा। इनका नाम डुंगरेचिया माता तथा मंदिर काला डुंगराय कहलाता है। नंबर दो, आई नाथ जी का मंदिर। महारावल गज सिंह द्वारा ठाला नामक स्थान पर बनवाया गया। जैसलमेर के भाटी राजाओं की कुलदेवी मानी गई। नंबर दो, आई नाथ जी का मंदिर महारावल गज सिंह द्वारा ठाला नामक स्थान पर बनाया गया। जैसलमेर के भाटी राजाओं की कुलदेवी मानी गई। नंबर तीन, तन्नोट राय का मंदिर। इस मंदिर के सामने 1965 के युद्ध विजय का प्रतीक विजय स्तंभ बना हुआ है। तन्नोट माता को सेना के जवानों की देवी, थार की वैष्णो देवी व रुमाल वाली देवी आदि नामों से जाना जाता है। राजस्थान का एकमात्र मंदिर जो सेना के अधीन है तथा इसकी पूजा बीएसएफ के जवान करते हैं। नंबर तीन, तन्नोट राय का मंदिर। इस मंदिर के सामने सोलह उन्नीस सौ पैंसठ के युद्ध विजय का प्रतीक विजय स्तंभ बना हुआ है। तन्नोट माता को सेना के जवानों की देवी, थार की वैष्णो देवी, रुमाल वाली देवी आदि नामों से जाना जाता है। राजस्थान का एकमात्र मंदिर जो सेना के अधीन है तथा इसकी पूजा बीएसएफ के जवान करते हैं। नंबर चार, भादरिया राय का मंदिर। महारावल गज सिंह द्वारा अपनी पत्नी राणावत के साथ जाकर विक्रम संवत 1888 में आश्विन शुक्ल पूर्णिमा को मंदिर की प्रतिष्ठा करवाई। मंदिर धोलिया गांव जैसलमेर में है। नंबर चार, भादरिया राय का मंदिर।
महारावल गज सिंह द्वारा अपनी पत्नी राणावत के साथ जाकर विक्रम संवत अठारह में आश्विन शुक्ल पूर्णिमा को मंदिर की प्रतिष्ठा करवाई। मंदिर धोलिया गांव जैसलमेर में है। नंबर पाँच, घटियाली राय का मंदिर। आज भी मंदिर के प्राचीन खंडित मूर्तियां रखी हुई है। नंबर पाँच, घंटियाली राय का मंदिर। आज भी मंदिर में प्राचीन खंडित मूर्तियां रखी हुई हैं। नंबर छः, तेमड़े राय का मंदिर। चारण जाति के लोग हिंगलाज का स्थान मानते हैं। तेमड़े राय का मंदिर चारण जाति के लोग द्वितीय हिंगलाज का स्थान मानते हैं। नंबर सात, देगराय मंदिर, ये जैसलमेर में है। देगराय मंदिर ये जैसलमेर में है। ये होती है स्वांगिया माता। नेक्स्ट, हिंगलाज माता। अब देखते हैं हिंगलाज माता। पौराणिक कथा के अनुसार भगवान शिव की प्रथम पत्नी भगवती सती का ब्रह्मरंध्र हिंगलाज आकर गिरा। सती की मांग हिंगलू यानी कुमकुम से सुशोभित थी, अतः इस स्थान व माता का नाम हिंगलाज पड़ा। फिर देखते हैं हिंगलाज माता की पौराणिक कथा। भगवान शिव की प्रथम पत्नी भगवती सती का ब्रह्मरंध्र हिंगलाज आकर गिरा। सती की मांग हिंगलू यानी कुमकुम से भरी हुई थी, इस कारण इस स्थान का नाम हिंगलू व माता का नाम हिंगलाज पड़ा। पूजा चारण मुसलमानों के द्वारा व चारण मुसलमानों की कन्याओं के द्वारा इसकी पूजा की जाती है। चारणों को मुसलमान बनाया गया था, उन्हें चारण मुसलमान के नाम से जाना गया था। तो इसकी पूजा यानी हिंगलाज माता की पूजा चारण मुसलमानों की कन्याओं के द्वारा की जाती है। अतः इस माता का नाम चांगली माता भी रखा गया। अतः इस माता का नाम चांगली माता भी रखा गया। प्रथम आदि शक्ति पीठ बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित है। प्रथम आदि शक्ति पीठ बलूचिस्तान पाकिस्तान में स्थित है। बाड़मेर जिले की सिवाना तहसील के छप्पन की पहाड़ियों में स्थित मंदिर में माता की पूजा पूरी सन्यासी के द्वारा की जाती है। बाड़मेर जिले की सिवाना तहसील में छप्पन की पहाड़ियों में स्थित मंदिर में माता की पूजा पूरी सन्यासियों के द्वारा की जाती है। माता का पुराना मंदिर चूरू के बिंदासर गांव के नाथों के अखाड़े में है। माता का पुराना मंदिर चूरू के बिंदासर गांव के नाथों के अखाड़े में है।
जैसलमेर नगर के गड़सीसर तालाब के मध्य स्थित टापू पर माता की साल स्थित है। जैसलमेर नगर के गड़सीसर तालाब के मध्य स्थित टापू पर माता की साल स्थित है, जहां पुष्करणों पुष्करणा ब्राह्मणों का इष्ट माना जाता है, जिसे पुष्करणा ब्राह्मणों का इष्ट माना जाता है। सीकर जिले के बुद्धगिरी की मढ़ी पर पूजा गिरी संन्यासी करते हैं। सीकर जिले के बुद्धगिरी की मढ़ी पर पूजा गिरी संन्यासी करते हैं तथा एक पुराना मंदिर अजमेर जिले की अराई पंचायत में भी स्थित है तथा एक पुराना मंदिर अजमेर जिले की अराई पंचायत में भी स्थित है। ये होती है हिंगलाज माता। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों ज्वाला माता। नेक्स्ट ज्वाला माता मंदिर जयपुर के 45 किलोमीटर दूर जोबनेर कस्बे में। मंदिर जयपुर के 45 किलोमीटर दूर जोबनेर कस्बे में। उपनाम जालपा माता। उपनाम जालपा माता। कुलदेवी खंगारोत शासकों की। कुलदेवी खंगारोत शासकों की। जोबनेर के शासक रावल नरेंद्र सिंह ने मंदिर में जाने हेतु ज्वाला पोल का निर्माण कराया, जिस पर आईजी के सपने राव खंगार लिखा हुआ है। जोबनेर के शासक रावल नरेंद्र सिंह ने मंदिर में जाने हेतु ज्वाला पोल का निर्माण कराया, जिस पर आईजी के सपने राव खंगार लिखा हुआ है। ये होती है ज्वाला माता। नेक्स्ट जमवाय माता। नेक्स्ट जमवाय माता मंदिर जयपुर से 33 किलोमीटर दूर जमुआ रामगढ़ में स्थित है। मंदिर जयपुर से 33 किलोमीटर दूर जमुआ रामगढ़ में स्थित है। कुलदेवी कछवाहा है राजवंश की। कुलदेवी कछवाहा है राजवंश की। मंदिर का निर्माण कछवाहा राजवंश के शासक दूल्हे राय के द्वारा। मंदिर का निर्माण कछवाहा राजवंश के शासक दूल्हे राय के द्वारा। उपनाम अन्नपूर्णा माता, इन्हें अलग अलग युगों में अलग अलग नामों से भी जाना गया। सतयुग में मंगलायु माता, त्रेता युग में हड़वाए माता, द्वापर युग में बुढ़वाए माता, कलयुग में जमुआई माता के नाम से जाना गया। फिर देखते हैं जमुआई माता के उपनाम, इन्हें अन्नपूर्णा माता कहा जाता है तथा अलग अलग युगों में अलग अलग नाम दिए गए। सतयुग में मंगलायु माता, त्रेता युग में हड़वाए माता, द्वापर युग में बुढ़वाए माता, कलयुग में जमुआई माता कहा गया। मूर्ति, जमवाई माता की मूर्ति गाय व बछड़े के साथ है। मूर्ति, जमुआई माता की मूर्ति गाय व बछड़े के साथ है। पूजा, गाय के बछड़े की पूजा की जाती है। बछबारस गोपाष्टमी हल षष्ठी को की जाती है। पूजा गाय के बछड़े की की जाती है। बछबारस गोपाष्टमी व हल षष्ठी को की जाती है। जमवाई माता के अन्य मंदिर, जमवा रामगढ़ जयपुर, जमवा रामगढ़ जयपुर, भोड़ की झुंझुनू, भोड़ की झुंझुनू, मेहरोली मादनी मंडा, मेहरोली मादनी मंडा सीकर, भुणास नागौर, भुणास नागौर, और ये होती है जमवाई माता। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों नागणेची माता, नागणेची माता कुलदेवी राठौड़ वंश की व लोक देवता कल्लाजी राठौड़ की। कुलदेवी राठौड़ वंश की व लोक देवता कल्लाजी राठौड़ की। पुजारी राठौड़ नागणेचिया राठौड़, पुजारी राठौड़ नागणेचिया राठौड़। देवी का कड़ा जोधपुर के राजा, राजकुमार, राजगुरु आदि देवी के नाम से सात गांठ देकर धागा बांधते हैं। इसे देवी का कड़ा कहा जाता है। देवी का कड़ा जोधपुर के राजा, राजकुमार, राजगुरु आदि देवी के नाम से सात गांठ देकर धागा बांधते हैं। इसे देवी का कड़ा कहा जाता है।
वर्तमान में स्थिति उदयपुर में। वर्तमान नागणेची माता की स्थिति उदयपुर में। मेला वर्ष में दो बार, माघ शुक्ल सप्तमी व भाद्रपद शुक्ल सप्तमी। मेला वर्ष में दो बार, माघ शुक्ल सप्तमी व भाद्रपद शुक्ल सप्तमी। दूसरा रूप शयन पक्षी बाघ व चील के रूप में। दूसरा रूप शयन पक्षी बाघ व चील के रूप में। राव बीका ने बीकानेर से दो किलोमीटर दूर माता का मंदिर बनवाया तथा सूर सिंह ने देहरा तथा डूंगर सिंह ने मंदिर में सभागृह व परिक्रमा का निर्माण कराया। राव बीका ने बीकानेर से दो किलोमीटर दूर माता का मंदिर बनवाया, जिसमें सूर सिंह ने देवरा बनवाया व डूंगर सिंह ने सभागृह व परिक्रमा का निर्माण करवाया। प्रथम धाम नागोणा गांव बाड़मेर में। प्रथम धाम नागोणा गांव बाड़मेर में। पौराणिक तथ्य, मारवाड़ के शासक राव सिंहा के पौत्र एवं आस्थान के पुत्र दूहड़ के समय कन्नौज के सारस्वत ब्राह्मण लुम्ब ऋषि ने देवी की मूर्ति कर्नाटक से लाकर बाड़मेर के पचपदरा तहसील से 20 मील दूर नागोणा गांव में माता का मूल रूप काष्ठ यानी लकड़ी में निर्मित 18 हाथ शस्त्र लिए सुसज्जित मूर्ति स्थापित की थी। फिर से देखते हैं पौराणिक कथा। मारवाड़ के शासक राव सिंहा के पौत्र एवं आस्थान के पुत्र दूहड़ के समय कन्नौज के सारस्वत ब्राह्मण लुम्ब ऋषि ने देवी की मूर्ति कर्नाटक से लाकर बाड़मेर के पंचपदरा तहसील से 20 मील दूर नागोणा गांव में माता का मूल रूप लकड़ी के रूप में 18 हाथ में शस्त्र लिए सुशोभित की। ये होती है नागणेची माता। अब नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों बाण माता। नेक्स्ट बाण माता। कुलदेवी मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की। कुलदेवी मेवाड़ के गुहिल व सिसोदिया वंश की। मुख्य मंदिर नागदा उदयपुर, चित्तौड़गढ़ दुर्ग में स्थित व केलवाड़ा उदयपुर में स्थित। फिर से देखते हैं मुख्य मंदिर। नंबर एक नागदा उदयपुर, नंबर दो चित्तौड़गढ़ दुर्ग में, नंबर तीन केलवाड़ा उदयपुर में।
चौदह सौ तियालीस ईस्वी में महमूद खिलजी ने आक्रमण कर मंदिर को लूट कर तहस नहस कर दिया तथा वर्तमान में पुनः स्थापित किया गया है। चौदह सौ तियालीस ईस्वी में महमूद खिलजी ने आक्रमण कर मंदिर को लूट कर तहस नहस कर दिया तथा वर्तमान में पुनः स्थापित किया गया है। ये होते हैं बाण माता। नेक्स्ट माता दे नेक्स्ट लोक देवी धोलागढ़ माता। नेक्स्ट लोक देवी धोलागढ़ माता। अलवर के कठूमर पंचायत समिति के बहतू कला गांव में धोलागिरी पर्वत पर माता का मंदिर स्थित है। धोलागढ़ माता अलवर के कठूमर पंचायत समिति के बहतू कला गांव में धोली गिली धोलीगिरी पर्वत पर मंदिर स्थित है। कुलदेवी गौड़ ब्राह्मणों की, कुलदेवी गौड़ ब्राह्मणों की ये होती है धोलागढ़ माता। नेक्स्ट देखते हैं भदाना माता। नेक्स्ट भदाना माता कुलदेवी कोटा के शासकों की, कुलदेवी कोटा के शासकों की। मूठ से पीड़ित व्यक्तियों का इलाज करवाया जाता है। मूठ से पीड़ित व्यक्तियों का इलाज कराया जाता है। नेक्स्ट अंजनी माता ओब्लिक केला माता। नेक्स्ट अंजनी माता ओब्लिक केला माता। मंदिर करौली के कालीसील नदी के किनारे त्रिकुट पर्वत पर। मंदिर करौली के कालीसील नदी के किनारे त्रिकुट पर्वत पर। कुलदेवी यदुवंशी राजवंश व जादौन शाखा की। कुलदेवी यदुवंशी राजवंश व जादौन शाखा की। 1114 ईस्वी में केदारगिरी ने केला देवी की मूर्ति स्थापित की। 1114 ईस्वी में केदारगिरी ने केला देवी की मूर्ति स्थापित की। मूर्ति का मुख टेढ़ा है। मूर्ति का मुख टेढ़ा है। मंदिर के सामने बोहरा की छतरी बनी हुई है। मंदिर के सामने बोहरा की छतरी बनी हुई है। मेला चैत्र शुक्ल अष्टमी को लक्खी मेला लगता है। चैत्र शुक्ल अष्टमी को लक्खी मेला लगता है। इसमें गुज्जर में मीणा जाति के लोग लांगुरिया नृत्य करते हैं। इसमें गुजर व मीणा जाति के लोग लांगुरिया नृत्य करते हैं।
राजस्थान का एकमात्र दुर्गा मंदिर जहां बलि नहीं दी जाती। अंजना माता का राजस्थान का एकमात्र ऐसा मंदिर जहां बलि नहीं दी जाती। मंदिर का निर्माण 1900 ईस्वी में गोपाल सिंह द्वारा किया गया। मंदिर का निर्माण 1900 ईस्वी में गोपाल सिंह द्वारा किया गया। यह होती हैं अंजनी माता। नेक्स्ट माता देखते हैं सचियाई माता। नेक्स्ट माता सचियाई माता। मंदिर ओसिया जोधपुर में। मंदिर ओसिया जोधपुर में। ओसिया के प्राचीन नाम उकेश व उपकेश पट्टन भी पाए जाते हैं। ओसिया के प्राचीन नाम उकेश व उपकेश पट्टन भी पाए जाते हैं। कुलदेवी ओसवाल जाति की। कुलदेवी ओसवाल जाति की। नेक्स्ट, ओसिया राजस्थान का एकमात्र ऐसा स्थान है जहां चार शतकों यानी आठवीं से बारहवीं शताब्दी तक विभिन्न संप्रदाय के देव भवन बनते रहे। यहाँ वैष्णव, शैव, सूर्य, जैन व देवी मंदिर स्थित हैं। ओसिया राजस्थान का एकमात्र ऐसा स्थान है जहाँ चार शतकों यानी आठवीं से बारहवीं शताब्दी तक विभिन्न संप्रदाय के देव भवन बनते रहे। यहाँ वैष्णव, शैव, सूर्य, जैन व देवी मंदिर बने हैं। सचियाई माता के उपनाम। सचियाई माता के उपनाम सांप्रदायिक सद्भावना की देवी व सचिया माता। उपनाम सांप्रदायिक सद्भावना, सद्भाव की देवी व सची का माता। सची का माता। मंदिर का निर्माण परमार राजकुमार उपल देव ने करवाया। मंदिर का निर्माण परमार राजकुमार उपल देव ने करवाया। और ये होती है नेक्स्ट सचियाई माता। नेक्स्ट देखते हैं चामुंडा माता। नेक्स्ट देखते हैं चामुंडा माता। दुर्गा माता का सातवां अवतार मानी जाती हैं। दुर्गा माता का सातवां अवतार मानी जाती हैं। कुलदेवी प्रतिहारों की शाखा इंदा वंश की कुलदेवी मानी जाती हैं। कुलदेवी प्रतिहारों की शाखा इंदा वंश की। इष्ट देवी या आराध्य देवी राव चूड़ा की। इष्ट देवी या आराध्य देवी राव चूड़ा की। मूल मंदिर जोधपुर में। मूल मंदिर जोधपुर में।
महाराजा तख्त सिंह ने माता का नया मंदिर बनवाया था। महाराजा तख्त सिंह ने माता का नया मंदिर बनवाया था। नेक्स्ट, जीर्णोद्धार दिवस भाद्रपद शुक्ल तेरस। जीर्णोद्धार दिवस भाद्रपद शुक्ल तेरस। सितंबर 2008 में नवरात्रा के अवसर पर भगदड़ के कारण 300 लोगों की यहाँ आकस्मिक मृत्यु हो गई थी। सितंबर 2008 में नवरात्रा के अवसर पर भगदड़ के कारण 300 लोगों की यहाँ आकस्मिक मृत्यु हो गई थी। नेक्स्ट, चामुंडा माता। नेक्स्ट, चामुंडा माता ये अजमेर में सन ग्यारह सौ तिरासी ईस्वी में महामाया चामुंडा देवी का यह भव्य सुंदर मंदिर पृथ्वीराज चौहान द्वारा निर्मित करवाया गया। फिर से देखते हैं चामुंडा माता के बारे में। अजमेर में सन ग्यारह सौ तिरासी ईस्वी में महामाया चामुंडा देवी का यह भव्य मंदिर पृथ्वीराज चौहान के द्वारा निर्मित कराया गया। चारण भाट चंद्रबरदाई की ये इष्ट देवी थी। चारण भाट चंद्रबरदाई की ये इष्ट देवी थी और ये होती है चामुंडा माता। नेक्स्ट, शीतला माता। नेक्स्ट, शीतला माता। जयपुर जिले के राष्ट्रीय राजमार्ग बारह के किनारे सील की डूंगरी चाकसू में शीलका माता, शीतला माता का मंदिर प्रसिद्ध है। शीतला माता जयपुर जिले में एन एच बारह के किनारे सील की डूंगरी चाकसू में शीतला माता का मंदिर प्रसिद्ध है। शीतला माता का मंदिर सवाई माधो सिंह ने, जो जयपुर के शासक थे, उन्होंने बनवाया था। शीतला माता का मंदिर सवाई माधो सिंह ने, जो जयपुर के शासक थे, उन्होंने बनवाया था। यहाँ शीतला माता के प्रतीक के रूप में पाषाण के टुकड़ों की पूजा की जाती है। यहाँ पर शीतला माता के प्रतीक के रूप में पाषाण यानी पत्थर के टुकड़ों की पूजा की जाती है। यह होली के आठ दिन बाद चैत्र कृष्ण अष्टमी यानी शीतला अष्टमी को पूजा की जाती है। यहाँ होली के आठ दिन बाद चैत्र कृष्ण अष्टमी यानी शीतला अष्टमी को पूजा की जाती है। यहाँ गधों के मेले का विशाल आयोजन होता है। यहाँ गधों के मेलों का विशाल आयोजन होता है। इस दिन बासोड़ा के रूप में मनाया जाता है। यह दिन बासोड़ा के रूप में बनाया जाता है।
प्राचीन मंदिर गोगुंदा उदयपुर में भी स्थित है। प्राचीन मंदिर गोगुंदा उदयपुर में भी स्थित है। पुजारी कुम्हार होते हैं। पुजारी कुम्हार होते हैं। सवारी गधा होता है। सवारी गधा होता है। भोजन ठंडा यानी बासी भोजन होता है। भोजन ठंडा यानी बासी भोजन होता है। पूजा खंडित मूर्ति के रूप में व जाटी खेजड़ी के वृक्ष के रूप में। पूजा खंडित मूर्ति के रूप में व जाटी खेजड़ी के वृक्ष के रूप में। प्रतीक चिन्ह दीपक, प्रतीक चिन्ह दीपक माना जाता है। उपनाम बच्चों की संरक्षिका देवी, चेचक की देवी। राजस्थान में शेडल माता, उत्तरी भारत में महामाई माता और पश्चिम में माई अनामा नाम से जाना जाता है। शीतला माता के उपनाम बच्चों की संरक्षिका देवी, चेचक की देवी। राजस्थान में शेडल माता, उत्तरी भारत में महामाई माता और व पश्चिम भारत में माई अनामा माता के नाम से जानी जाती है। ये होती है शीतला माता। नेक्स्ट देखते हैं कुल देवी, ये अपने राजस्थान की लोक देवी रानी सती। रानी सती मूल नाम नारायणी बाई। मूल नाम नारायणी बाई। विवाह है तन धन दास के साथ। विवाह है तन धन दास के साथ। मंदिर एकमात्र विश्व का सबसे बड़ा मंदिर झुंझुनू में। मंदिर एकमात्र विश्व का सबसे बड़ा मंदिर झुंझुनू में। कुलदेवी अग्रवालों की, कुलदेवी अग्रवालों की। मेला भाद्रपद कृष्ण अमावस्या को। मेला भाद्रपद कृष्ण अमावस्या को। उपनाम दादी जी, उपनाम दादी जी। सती सोलह सौ बावन में हिसार के नवाब ने इनके पति तन धन दास को मारा। नारायणी बाई ने सभी को मारकर स्वयं को सती कर लिया। सती सोलह सौ बावन में हिसार के नवाब ने इनके पति तनधन दास को मारा। नारायणी बाई ने सभी को मारकर स्वयं को सती कर लिया। ये होती है रानी सती। नेक्स्ट देखते हैं शीला माता। नेक्स्ट देखते हैं सिल्ला माता। मंदिर आमेर दुर्ग के जलेब चौक में राजा मानसिंह ने 1599 ईस्वी में बनाया। मंदिर आमेर दुर्ग के जलेब चौक में राजा मानसिंह ने 1599 ईस्वी में बनाया।
मूर्ति महाराजा मानसिंह द्वारा सोलहवीं सदी में बंगाल के राजा केदार से लाई। मूर्ति महाराजा मानसिंह द्वारा सोलहवीं सदी में बंगाल के राजा केदार से लाई। जीर्णोद्धार मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा। जीर्णोद्धार मिर्जा राजा जयसिंह के द्वारा। प्रसाद मदिरा व जल का चरणामृत। प्रसाद मदिरा व जल का चरणामृत। इष्ट देवी कछवाहा राजवंश की। इष्ट देवी कछवाहा राजवंश की। मेला वर्ष में दो बार, चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में। मेला वर्ष में दो बार, चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में। मंदिर का वर्तमान स्वरूप सवाई मानसिंह द्वितीय द्वारा। मंदिर का वर्तमान स्वरूप सवाई मानसिंह द्वितीय के द्वारा। मंदिर की शैली पाल शैली काले संगमरमर पर सवाई मानसिंह द्वितीय द्वारा 1906 में बनाई गई। मंदिर की शैली पाल शैली काला संगमरमर पर सवाई मानसिंह द्वितीय द्वारा 1906 में बनवाई गई। यहाँ एक अष्टभुजा मूर्ति का एक पाषाण खंड भी है। यहाँ एक अष्टभुजा मूर्ति का एक पाषाण खंड भी है और ये होती है शिला माता। नेक्स्ट देखते हैं नारायणी माता अलवर की। नारायणी माता अलवर की। अलवर जिले के राजगढ़ तहसील के बरवा की डूंगरी की तलहटी में नारायणी माता का प्रसिद्ध लोक तीर्थ स्थित है, जहां ग्यारहवीं शैली का प्रतिहार मंदिर भी स्थित है। नारायणी माता का मंदिर अलवर जिले के राजगढ़ तहसील के बरवा की डूंगरी की तलहटी में नारायणी माता का प्रसिद्ध लोक तीर्थ स्थित है। यहाँ ग्यारहवीं शैली का प्रतिहार मंदिर भी स्थित है। बचपन का नाम करमेती। बचपन का नाम करमेती। जन्म मोरा जयपुर में। जन्म मोरा जयपुर में। पिता विजय राम नाई। पिता विजय राम नाई। माता रामवती। माता रामवती। पति कर्णेश। पति कर्णेश। मेला वैशाख शुक्ल एकादशी को। मेला वैशाख शुक्ल एकादशी को। मूर्ति गर्भगृह में। मूर्ति गर्भगृह में। कुलदेवी नाई समाज की। कुलदेवी नाई समाज की। पुजारी मीणा जाति के। पुजारी मीणा जाति के। आराध्य देवी मीणा जाति की।
आराध्य देवी मीणा जाति की। नोट, नाई तथा मीणा जाति के चढ़ावे को लेकर वर्तमान में विवाद चल रहा है। नाई तथा मीणा जाति के चढ़ावे को लेकर वर्तमान में विवाद चल रहा है। ये होती है नेक्स्ट अलवर की नारायणी माता। अब देखते हैं दधी माता। नेक्स्ट दधी माता। स्थान गोठ मंगलोद नागौर में। स्थान गोठ मंगलोद नागौर में। पुराणों में इसे कुशा क्षेत्र कहा जाता था। मंगलोद को पुराणों में कुशा क्षेत्र कहा जाता था। मंदिर की शैली महामारू। मंदिर की शैली महामारू। कुलदेवी दादीच ब्राह्मण समाज की। कुलदेवी दादीच ब्राह्मण समाज की। नेक्स्ट, इसका मंदिर प्रतिहार कालीन स्थापत्य कला का अनुपम उदाहरण माना जाता है। इनका मंदिर प्रतिहार कालीन स्थापत्य कला का अनुपम उदाहरण माना जाता है। नेक्स्ट, मंदिर प्रतिहार नरेश भोजराज प्रथम ने 836 ईस्वी के समय बनाया था। मंदिर प्रतिहार नरेश भोजराज प्रथम ने 836 ईस्वी में बनवाया था। ये होती है नेक्स्ट दधी माता। नेक्स्ट देखते हैं ब्राह्मणी माता। नेक्स्ट ब्राह्मणी माता। स्थान शूरसेन बारह। स्थान शूरसेन बारह। पूजा देवी की पीठ की। पूजा देवी की पीठ की। मेला माघ शुक्ल सप्तमी को गधों का मेला। मेला माघ शुक्ल सप्तमी को गधों का मेला। ये होती है ब्राह्मणी माता। नेक्स्ट देखते हैं आशावरी ओब्लिक आवरी माता। आशावरी ओब्लिक आवरी माता शारीरिक व्याधियों से निवारण हेतु प्रसिद्ध हैं। शारीरिक व्याधियों से निवारण हेतु प्रसिद्ध हैं। मंदिर चित्तौड़गढ़ में। मंदिर चित्तौड़गढ़ में। नेक्स्ट, यहाँ विशेष रूप से लकवे की बीमारी का इलाज होता है। यहाँ विशेष रूप से लकवे की बीमारी का इलाज होता है। ये होती हैं आशावरी माता। नेक्स्ट कुशाल माता। नेक्स्ट कुशाल माता। राणा कुंभा द्वारा बदनौर ओब्लिक बेराट भीलवाड़ा में महमूद खिलजी को पराजित कर विजय की याद में विक्रम संवत 1490 में मंदिर बनवाया।
राणा कुंभा द्वारा बदनौर ओब्लिक बेराट भीलवाड़ा में महमूद खिलजी को पराजित कर विजय की याद में विक्रम संवत चौदह सौ नब्बे में मंदिर बनवाया। अवतार चामुंडा माता का अवतार चामुंडा माता का मेला भाद्रपद कृष्ण ग्यारस से अमावस्या तक। मेला भाद्रपद कृष्ण ग्यारस से अमावस्या तक। बहन बेराट माता, बहन बेराट माता और ये होती हैं कुशाल माता। नेक्स्ट देखते हैं बीजासन माता। नेक्स्ट बीजासन माता। बूंदी के राजा शत्रुशाल के भाई इंद्रशाल द्वारा 1605 ईस्वी में माता का मंदिर बनवाया गया। फिर से देखते हैं, बूंदी के राजा शत्रुशाल के भाई इंद्रशाल के द्वारा 1605 ईस्वी में माता का मंदिर बनवाया गया। उपनाम इंद्रगढ़ देवी, उपनाम इंद्रगढ़ देवी। मेला वैशाख पूर्णिमा तथा चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में लगता है। मेला वैशाख पूर्णिमा व चैत्र के आश्विन के नवरात्रों में लगता है। और ये होती है नेक्स्ट बीजासन माता। नेक्स्ट शेमकरी ओब्लिक खींवल ओब्लिक खींवल माता। शेमकरी ओब्लिक खींवल ओब्लिक खींवल माता। मंदिर जालोर के भीनमाल से तीन किलोमीटर दूर बसतगढ़ दुर्ग पर। मंदिर जालोर के भीनमाल से तीन किलोमीटर दूर बसतगढ़ दुर्ग पर। कुलदेवी सोलंकी राजपूतों की। कुलदेवी सोलंकी राजपूतों की। उपनाम शुभंकरी देवी भीनमाल की आदि देवी। उपनाम शुभंकरी देवी भीनमाल की आदि देवी। मंदिर का निर्माण राजा वर्मलाट के द्वारा विक्रम संवत छह सौ बयासी में। मंदिर का निर्माण राजा वर्मलाट के द्वारा विक्रम संवत छह सौ बयासी में। ये होती है शेमकरी माता। नेक्स्ट देखते हैं सुंधा माता। नेक्स्ट सुंधा माता। उपनाम अघटेश्वरी व धड़ रहित देवी। उपनाम अघटेश्वरी व धड़ रहित देवी। स्थान जालोर जिले के भीनमाल तहसील के जसवंतपुरा पंचायत समिति से 12 किलोमीटर दूर दातालावास गांव के समीप सुंधा ओब्लिक सुगंधाद्री पर्वत पर लगभग 1220 मीटर की ऊंचाई पर विक्रम संवत 1312 में चौचिंग देव ने बनवाया।
स्थान जालोर ज़िले के भीनमाल तहसील के जसवंतपुरा पंचायत समिति से 12 किलोमीटर दूर दातालावास गाँव के समीप सुंधा ओब्लिक सुगंधाद्री पर्वत पर लगभग 1220 मीटर की ऊंचाई पर विक्रम संवत 1312 में चोचिंग देव ने बनवाया। कुलदेवी देवल वंश के राजपूतों की, श्रीमाली ब्राह्मणों का लाडवाणु गोत्र की व वैश्य के कपिंजल लोगों की। कुलदेवी देवल वंश के राजपूतों की, श्रीमाली ब्राह्मणों के लाडवाणु गोत्र की, वैश्य के कपिंजल लोगों की। मंदिर में जाने का रास्ता 2007 में बनाया गया, जो कि राजस्थान का प्रथम रोपवे बना। मंदिर में जाने का रास्ता 2007 में बनाया गया, जो कि राजस्थान का प्रथम रोपवे बना। ये होती है सुंधा माता। नेक्स्ट शाकंभरी माता। शाकंभरी माता कुलदेवी सांभर के चौहानों की। कुलदेवी सांभर के चौहानों की। अवतार काली माता का। अवतार काली माता का। प्राचीन पीठ जयपुर के सांभर कस्बे में। प्राचीन पीठ जयपुर के सांभर कस्बे में। अधिष्ठात्री देवी सांभर की। अधिष्ठात्री देवी सांभर की। सांभर की देवनानी या तीर्थों की नानी कहा जाता है। सांभर को देवनानी या तीर्थों की नानी कहा जाता है। मेला भादवा सुदी अष्टमी को। मेला भादवा सुदी अष्टमी को। ये होती है शाकंभरी माता। नेक्स्ट देखते हैं शंकरा माता ओब्लिक सकराय माता। नेक्स्ट शंकरा माता ओब्लिक सकराय माता। स्थान सीकर के खंडेला व झुंझुनू के उदयपुर वाटी में। स्थान सीकर के खंडेला व झुंझुनू के उदयपुर वाटी में। उपनाम शक्र मातृका, शक्र देवी व वनस्पति की देवी। उपनाम शक्र मातृका, शक्र देवी व वनस्पति की देवी। प्राचीन व वास्तविक नाम शंकरा। प्राचीन व वास्तविक नाम शंकरा। कुलदेवी खंडेल वालों की।
कुलदेवी खंडेल वालों की। पुजारी महंत नाथ संप्रदाय के। पुजारी महंत नाथ संप्रदाय के। मंदिर उदयपुर वाटी झुंझुनू में। नंबर एक, उदयपुर वाटी झुंझुनू में। नंबर दो, सांभर जयपुर में। नंबर दो, सांभर जयपुर में। नंबर तीन, सहारनपुर यूपी में। नंबर तीन, सहारनपुर यूपी में। ये होती है सकराई माता। नेक्स्ट देखते हैं वीरातरा ओब्लिक वाकल माता। वीरातरा ओब्लिक वाकल माता। स्थान चौहटन बाड़मेर। स्थान चौहटन बाड़मेर। कुलदेवी भोपो की। कुलदेवी भोपो की। मेला चैत्र भादवा माघ की चतुर्दशी को। मेला चैत्र भादवा व माघ की चतुर्दशी को। गर्दन टेढ़ी होने के कारण वाकल माता कहा जाता है। गर्दन टेढ़ी होने के कारण वाकल माता कहा जाता है और ये होती हैं वाकल माता। नेक्स्ट देखते हैं मनसा माता। नेक्स्ट मनसा माता। मंदिर झुंझुनू ज़िले के खेतड़ी व सीकर ज़िले के हर्ष पर्वत के मध्य। मंदिर झुंझुनू ज़िले के खेतड़ी व सीकर ज़िले के हर्ष पर्वत के मध्य। मेला चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में। मेला चैत्र व आश्विन के नवरात्रों में। मनसा माता का एक प्राचीन मंदिर जयपुर आमेर में भी है। मनसा माता का एक प्राचीन मंदिर जयपुर आमेर में भी है। नेक्स्ट कालिका माता। नेक्स्ट कालिका माता। स्थान चित्तौड़गढ़ की रानी पद्मिनी के महलों में विजय स्तंभ के मध्य। स्थान चित्तौड़गढ़ की रानी पद्मिनी के महल के विजय स्तंभ में। फिर से देखते हैं कालिका माता का स्थान चित्तौड़गढ़ की रानी पद्मिनी के महल व विजय स्तंभ के मध्य। देखो दोस्तों, फिर से बोलता हूँ, कालिका माता का स्थान चित्तौड़गढ़ की रानी पद्मिनी के महल व विजय स्तंभ के मध्य, दो जगह इसके स्थान हैं। नेक्स्ट कुलदेवी गौड़ क्षत्रिय वंश की। कुलदेवी गौड़ क्षत्रिय वंश की। नेक्स्ट सिरोही की कालिका माता महाराव लाखा ने गुजरात से लाकर स्थापित की। फिर से सिरोही की कालिका माता महाराव लाखा ने गुजरात से लाकर स्थापित की।
ये होती है कालिका माता। नेक्स्ट देखते हैं नकटी माता। नेक्स्ट नकटी माता स्थान जयपुर से 23 किलोमीटर दूर जय भवानीपुरा गांव में गुर्जर प्रतिहार कालीन प्राचीन मंदिर स्थित है। नकटी माता का स्थान जयपुर से 23 किलोमीटर दूर जय भवानीपुरा गांव में गुर्जर प्रतिहार कालीन प्राचीन मंदिर स्थित है। ये होती है नकटी माता। नेक्स्ट देखते हैं जोगणिया माता। नेक्स्ट जोगणिया माता स्थान भीलवाड़ा जिले में स्थित ऊपरमाल पठार के दक्षिणी छोर पर अन्नपूर्णा देवी का मंदिर बना हुआ है। स्थान भीलवाड़ा जिले में स्थित ऊपरमाल पठार के दक्षिणी छोर पर अन्नपूर्णा देवी का मंदिर बना हुआ है। उपनाम जोगनिया माता। उपनाम जोगनिया माता। नोट, मनोकामना पूर्ण होने पर मंदिर में मुर्गे छोड़े जाते हैं। मनोकामना पूर्ण होने पर मंदिर में मुर्गे छोड़े जाते हैं। ये होती है जोगणिया माता। नेक्स्ट देते हैं धनोप माता। नेक्स्ट धनोप माता भीलवाड़ा जिले के शाहपुरा के समीप धनोप गांव में स्थित मंदिर। भीलवाड़ा जिले के शाहपुरा के समीप धनोप गांव में स्थित। कुलदेवी राजा धुंध की। कुलदेवी राजा धुंध की। मेला चैत्र सुदी एकम से चैत्र सुदी दसवीं तक। मेला चैत्र सुदी एकम से चैत्र सुदी दसवीं तक। नेक्स्ट ये होती है धनोप माता। नेक्स्ट देते हैं सुगाली माता। नेक्स्ट सुगाली माता। कुलदेवी आउवा के ठाकुरों के चंपावतों की। कुलदेवी आउवा के ठाकुर चंपावतों की। नेक्स्ट इस देवी की मूर्ति के दस सिर व चौवन हाथ हैं। इस देवी की मूर्ति के दस सिर व चौवन हाथ हैं। इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी भी कहते हैं। इसे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की देवी भी कहते हैं। वर्तमान में मूर्ति पाली के म्यूजियम में रखी हुई है। वर्तमान में मूर्ति पाली के म्यूजियम में रखी हुई है। यह होती है सुगाली माता। नेक्स्ट केवाई माता। नेक्स्ट केवाई माता नागौर जिले की परबतसर तहसील में। नागौर जिले की परबतसर तहसील में। नेक्स्ट उपनाम अंबिका माता। उपनाम अंबिका माता। कुलदेवी दहिया राजवंश की। कुलदेवी दहिया राजवंश की ये होती है केवाई माता।
नेक्स्ट देखते हैं घेवर माता। नेक्स्ट घेवर माता। स्थान राजसमंद झील की पाल पर। स्थान राजसमंद झील की पाल पर। इस राजसमंद झील की नींव भी घेवर माता के द्वारा ही रखी गई थी। राजसमंद झील की नींव भी घेवर माता के द्वारा ही रखी गई थी। नेक्स्ट, राजसमंद झील की पाल पर ही स्वयं सती हो गई। घेवर माता राजसमंद झील की पाल पर ही स्वयं सती हो गई। वेरी मोस्टेड, बिना पति के सती होने वाली एकमात्र माता। बिना पति के सती होने वाली एकमात्र माता यह होती है घेवर माता। नेक्स्ट, what Yakshini Devi oblique Jhatla Mata. What Yakshini Devi oblique Jhatla Mata. स्थान चित्तौड़गढ़ के कपासन। स्थान चित्तौड़गढ़ के कपासन। नेक्स्ट, यहाँ लकवा से ग्रसित लोगों का इलाज होता है। यहाँ लकवा से ग्रसित लोगों का इलाज होता है। नेक्स्ट, इंद्रदेव चौहान वटयक्षिणी देवी के उपासक रहे। इंद्रदेव चौहान वटयक्षिणी देवी के उपासक रहे और ये होती है वटयक्षिणी देवी। अब देखते हैं बडली माता। अब देखते हैं बडली माता। स्थान अकोला चित्तौड़गढ़ में बेड़च नदी के किनारे। स्थान अकोला चित्तौड़गढ़ में बेड़च नदी के किनारे। नेक्स्ट, इसके दो तिबारियों में बच्चा निकालने व तांती बांधने से ठीक हो जाते हैं। इसके दो तिबारियों में बच्चा निकालने व तांती बांधने से ठीक हो जाते हैं। नेक्स्ट, चौथ माता। नेक्स्ट, चौथ माता। स्थान चौथ का बरमाड़ा सवाई माधोपुर। स्थान चौथ का बरवाड़ा सवाई माधोपुर। कुलदेवी कंजर समाज की। कुलदेवी कंजर समाज की। नेक्स्ट, अर्बुदा देवी। नेक्स्ट, अर्बुदा देवी। स्थान सिरोही जिले के माउंट आबू में। स्थान सिरोही जिले के माउंट आबू में। उपनाम अधर देवी, राजस्थान की वैष्णो देवी व अधिष्ठात्री देवी। उपनाम अधर देवी, राजस्थान की वैष्णो देवी अधिष्ठात्री देवी। ये होते हैं अर्बुदा माता के उपनाम और ये होती है अर्बुदा माता। नेक्स्ट तुलजा भवानी माता। नेक्स्ट तुलजा भवानी माता। मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। मंदिर चित्तौड़गढ़ दुर्ग में। कुलदेवी छत्रपति शिवाजी की। कुलदेवी छत्रपति शिवाजी की और ये हैं तुलजा माता। नेक्स्ट देखते हैं पिपलाद माता। नेक्स्ट पिपलाद माता। राजसमंद में हल्दी घाटी के पास उनवास गांव में शासक अल्लर दास अल्लर द्वारा। राजसमंद में हल्दी घाटी के पास उनवास गांव में शासक अल्लर द्वारा यह होती है पिपलाद माता। नेक्स्ट देख नेक्स्ट देखते हैं आद माता ओब्लिक मरमर माता। नेक्स्ट आद माता ओब्लिक मरमर माता। मंदिर बड़ी सादड़ी गोगुंदा। मंदिर बड़ी सादड़ी गोगुंदा। इन्हें कानोड़ तथा झाला वंश की कुलदेवी भी कहा जाता है। इन्हें कानोड़ तथा झाला वंश की कुलदेवी कहा जाता है। ये होती है आद माता। नेक्स्ट देते हैं लतियाली माता। नेक्स्ट लतियाली माता। मंदिर फलोदी जोधपुर। मंदिर फलोदी जोधपुर। कुलदेवी कल्ला जी की। कुलदेवी कल्ला जी की। उपनाम खेजड़ बेरी राय भवानी। उपनाम खेजड़ बेरी राय भवानी। ये होती है लतियाली माता। नेक्स्ट देखते हैं जिल्लानी माता। नेक्स्ट जिलानी माता। बहरोड अलवर में मंदिर है। बहरोड अलवर में मंदिर है। अलवर जिला की कुलदेवी मानी जाती है। अलवर जिला की कुलदेवी देवी मानी जाती है। ये होती है जिलानी माता। नेक्स्ट देखते हैं आमजा माता। नेक्स्ट आमजा माता। भीलों की कुलदेवी होती है। भीलों की कुलदेवी। पुजारी ब्राह्मण। पुजारी ब्राह्मण। मंदिर केलवाड़ा उदयपुर। मंदिर केलवाड़ा उदयपुर। मेला ज्येष्ठ शुक्ल अष्टमी। मेला ज्येष्ठ शुक्ल अष्टमी ये होती है आमजा माता। नेक्स्ट देखते हैं दोस्तों आवड़ माता। नेक्स्ट आवड़ माता। उपनाम तेमड़े राय, बांदरिया राय, काले डुंगराय, आवड़ आशापुरा, चारणी देवी तथा कुल बावन नामों से जानी जाती है। फिर से देखते हैं आवड़ माता के उपनाम। तेमड़े राय, भादरिया राय, काले डुंगराय, आवड़ आसपुरा व चारणी देवी तथा बावन नामों से जानी जाती है। मंदिर भू गांव जैसलमेर तेमड़ी पर्वत पर। मंदिर भू गांव जैसलमेर तेमड़ी पर्वत पर। पिता मामड़ जी चारण। पिता मामड़ जी चारण। अवतार हिंगलाज माता का। अवतार हिंगलाज माता का। कुलदेवी भाटी राजवंश की। कुलदेवी भाटी राजवंश की। वाहन शकुनचिड़ी। वाहन शकुनचिड़ी। गीत चर्जा। गीत चर्जा। सिगऊ शांति के समय ये गीत गाया जाता है और घाड़ाऊ विपत्ति के समय गीत गाया जाता है। सिगाऊ शांति के समय व घाड़ाऊ विपत्ति के समय गाए जाने वाला गीत। ठाला सात देवियों के सम्मिलित समूह को ठाला कहा जाता है। ठाला सात देवियों के सम्मिलित समूह को ठाला कहा जाता है। सात देवियों का मंदिर तेमड़े राय जैसलमेर में उपस्थित है। सात देवियों का मंदिर तेमड़े राय जैसलमेर में उपस्थित यानी बना हुआ है। ये होती है आवड़ माता। नेक्स्ट देखते हैं त्रिपुरा सुंदरी ओब्लिक तुरतई माता। नेक्स्ट देखते हैं त्रिपुरा सुंदरी ओब्लिक तुरतई माता। आराध्य देवी वागड़ क्षेत्र की। आराध्य देवी वागड़ क्षेत्र की। मंदिर तलवाड़ा गांव बांसवाड़ा में। मंदिर तलवाड़ा गांव बांसवाड़ा में। नेक्स्ट, मंदिर में काले पत्थर की सिंह पर सवार देवी की अष्टादश भुजी प्रतिमा स्थापित है। फिर से देखते हैं, मंदिर में काले पत्थर के सिंह पर सवार देवी की अष्टादश भुजी प्रतिमा स्थापित है। कुलदेवी पांचाल जाति की। कुलदेवी पांचाल जाति की। और ये होते हैं दोस्तों अपने राजस्थान राज्य की लगभग संपूर्ण लोक देवियां। अब इन लोक देवियों से रिलेटेड अपने पास पॉइंट टू पॉइंट क्वेश्चन आते हैं कि कौन सी लोक देवी का स्थान कहाँ पर, यानी स्थान का अर्थ मैं कहना चाहूँ मंदिर कहाँ पर है। तो मैंने एक साथ सभी मंदिरों का चार्ट बनाया है। एक तरफ पहले मैं माता का नाम बोलूँगा, फिर मंदिर यानी स्थान का नाम बोलूँगा। तो आप पहली बार तो सुनेंगे और दूसरी बार मेरे साथ रिपीट करते हुए चलेंगे, आपको अभी याद हो जाएंगे कि कौन सी माता का कहाँ पर मंदिर है।
परमेश्वरी माता कोलायत बीकानेर। परमेश्वरी माता कोलायत बीकानेर। नेक्स्ट मरमी माता रासमी चित्तौड़गढ़। मरमी माता रासमी चित्तौड़गढ़। डाड देवी लाडपुरा कोटा। डाड देवी लाडपुरा कोटा। पिपाड़ माता ओसिया जोधपुर। पिपाड़ माता ओसिया जोधपुर। अन्नपूर्णा माता उदयपुर। अन्नपूर्णा माता उदयपुर। खोरड़ी माता करौली। खोरड़ी माता करौली। पांडव राय माता मेड़ता नागौर। पांडव राय माता मेड़ता नागौर। भंवर माता छोटी सादड़ी प्रतापगढ़। भंवर माता छोटी सादड़ी प्रतापगढ़। छींक माता जयपुर गोपाल जी का रास्ता। छींक माता जयपुर गोपाल जी का रास्ता। मालण माता जांदरा गांव जैसलमेर। मालण माता जांदरा गांव जैसलमेर। नब डूंगर राय माता धोलिया जैसलमेर। नब डूंगर राय माता धोलिया जैसलमेर। सती बालाजी बिलाड़ा जोधपुर। सती बालाजी बिलाड़ा जोधपुर। रक्तदंतिका माता संतूर बूंदी। रक्तदंतिका माता संतूर बूंदी। फलोदी माता खेराबाद कोटा। फलोदी माता खेराबाद कोटा। चेन्ना माता भजनेरी बूंदी। चेन्ना माता भजनेरी बूंदी। आसपुरी माता आसपुर डूंगरपुर। आसपुरी माता आसपुर डूंगरपुर। भद्रकाली माता हनुमानगढ़। भद्रकाली माता हनुमानगढ़। त्रिपुरा सुंदरी तलवाड़ा बांसवाड़ा। त्रिपुरा सुंदरी तलवाड़ा बांसवाड़ा। घाटा रानी सांवर अजमेर। घाटा रानी सांवर अजमेर। काली माता चूरू। काली माता चूरू। मनसा देवी माता चूरू। मनसा देवी माता चूरू। भावल माता भावल नागौर। भावल माता भावल नागौर। जगत माता दांतेसर उदयपुर। जगत माता दांतेसर उदयपुर। दुधवा खेड़ी माता कनवास कोटा। दुधवा खेड़ी माता कनवास कोटा। अंबिका माता जगत उदयपुर। अंबिका माता जगत उदयपुर। हिचकी माता सनवाड़ भीलवाड़ा। हिचकी माता सनवाड़ भीलवाड़ा। छींच माता छींच बांसवाड़ा। छींच माता छींच बांसवाड़ा। नब डुंगराय माता धोलिया जैसलमेर। नब डुंगराय माता धोलिया जैसलमेर। काला डुंगराय माता कणौद जैसलमेर। काला डुंगराय कणौद जैसलमेर। बिरवड़ा माता चित्तौड़गढ़ दुर्ग व उदयपुर। बिरवड़ा माता चित्तौड़गढ़ दुर्ग व उदयपुर। जेल्ला माता समीजा उदयपुर। जेल्ला माता समीजा उदयपुर। रानी भटियाणी जसोल बाड़मेर। रानी भटियाणी जसोल बाड़मेर। अधर देवी माउंट आबू सिरोही। अधर देवी माउंट आबू सिरोही। शीतला माता सॉरी सिम्मल माता बसंतगढ़ सिरोही। सिम्मल माता बसंतगढ़ सिरोही। सुभद्रा माता भाद्रा जून जालोर। सुभद्रा माता भाद्रा जून जालोर। खूबड़ माता सरवड़ी चारणान सिवाना बाड़मेर। खूबड़ माता सरवड़ी चारणान सिवाना बाड़मेर।
लटियाल भवानी, फलोदी जोधपुर। लटियाल भवानी, फलोदी जोधपुर। बडली माता, अकोला चित्तौड़गढ़। बडली माता, अकोला चित्तौड़गढ़। खोडियार देवी, खोडाल लोगेवाला जैसलमेर। खोडियार देवी, खोडार लोंगेवाला जैसलमेर। मरकंडी माता, निमाज पाली। मरकंडी माता, निमाज पाली। चार भुजा देवी, खमनोर राजसमंद। चार भुजा देवी, खमनोर राजसमंद। इंद्रबाईसा, खुड़द नागौर। इंद्रबाईसा, खुड़द नागौर। सायर बाईसा, दांता रामगढ़ सिरोही। सिरोही क्या सीकर। सायर बाईसा, दांता रामगढ़ सीकर। सायर बाईसा, दांता रामगढ़ सीकर। बिजवा माता, आसपुर डूंगरपुर। बिजवा माता, आसपुर डूंगरपुर। बकेर रानी माता, आमेसर आसिंद भीलवाड़ा। बकेर रानी माता, आमेसर आसिंद भीलवाड़ा। सैनी माता, जुड़िया गांव जोधपुर। सैनी माता, जुड़िया गांव जोधपुर। पुनागर अंबाजी पाली। पुनागर अंबाजी पाली। बरवासड़ा माता, मेड़ता शहर नागौर। बरवासड़ा माता, मेड़ता शहर नागौर। इया माता, गामेड़ी उदयपुर। इया माता, गामेड़ी उदयपुर। रूपण माता, गोगुंदा उदयपुर। रूपण माता, गोगुंदा उदयपुर। पथवारी माता तीर्थ यात्रा की देवी तथा गांव से बाहर इनका मंदिर बनाया जाता है। कुछ पॉइंट है। पथवारी माता, इन्हें तीर्थ यात्रा की देवी कहा जाता है। इनका गांव से बाहर मंदिर बनाया जाता है।
राठा सन देवी, ये राष्ट्र सेन देवी का अपभ्रंश होता है, जिनका मंदिर उदयपुर में है। राठा सन देवी ये राष्ट्र सेना देवी का अपभ्रंश होता है जो उदयपुर में है। मरमर या आद माता झाला वंश की कुलदेवी मानी जाती है। मरमर या आद माता ये झाला वंश की कुलदेवी मानी जाती है। ये होते हैं दोस्तों अपने राजस्थान की जितनी भी लोक देवियां हैं सबका तीर्थ स्थल की कौन सी लोक देवी कहाँ पर है। अब अपन याद करने जा रहे हैं राज्य वंशों की कुलदेवियां कि किस राजवंश की कौन सी कुलदेवी थी। मैं देखो दोस्तों पहले कुलदेवी का नाम बोलूँगा, जगह का नाम बोलूँगा और वहाँ के राजवंश का नाम बोलूँगा। दोबारा आप याद करते हुए व रिपीट करते हुए चलोगे, जिससे लगभग आपको याद हो जाएगा कि किस राजवंश की कौन सी कुलदेवी थी। नंबर एक, करणी माता, बीकानेर, बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी। करणी माता बीकानेर में, बीकानेर के राठौड़ों की कुलदेवी। नंबर दो, ज्वाला माता, जयपुर में खंगारतों की कुलदेवी। ज्वाला माता जयपुर में खंगारतों की कुलदेवी। केला माता करौली में यादव राजवंश की कुलदेवी। केला माता करौली में यादव राजवंश की कुलदेवी। जीण माता सीकर में चौहानों की आराध्य देवी। जीण माता सीकर में चौहानों की आराध्य देवी। शाकंभरी माता सांभर में शाकंभरी के चौहानों की कुलदेवी। शाकंभरी माता सांभर में शाकंभरी के चौहानों की कुलदेवी। जमुवाई माता जयपुर में कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी। जमुवाई माता जयपुर में कछवाहा राजवंश की कुलदेवी। सिल्ला माता जयपुर में कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी। सिल्ला माता जयपुर में कछवाहा राजवंश की आराध्य देवी। स्वांगिया माता जैसलमेर में भाटी राजवंश की कुलदेवी। स्वांगिया माता जैसलमेर में भाटी राजवंश की कुलदेवी। राजेश्वरी माता भरतपुर में जाट वंश की कुलदेवी। राजेश्वरी माता भरतपुर में जाट वंश की कुलदेवी। नागणेची माता जोधपुर में जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी। नागणेची माता जोधपुर में जोधपुर के राठौड़ों की कुलदेवी। आशापुरी माता जालोर में सोनगरा चौहानों की कुलदेवी। आशापुरी माता जालोर में सोनगरा चौहानों की कुलदेवी। बाण माता उदयपुर में सिसोदिया राजवंश की कुलदेवी। बाण माता उदयपुर में सिसोदिया राजवंश की कुलदेवी। चामुंडा माता मंडोर में गुज्जर प्रतिहार राजवंश की कुलदेवी। चामुंडा माता मंडोर में गुज्जर प्रतिहार राजवंश की कुलदेवी। तन्नोट माता जैसलमेर में बीएसएफ जवानों की माता। तन्नोट माता जैसलमेर में बीएसएफ के जवानों की माता। नारायणी माता अलवर में नाई समाज की कुलदेवी। नारायणी माता अलवर में नाई समाज की कुलदेवी। दधी माता नागौर में दादीच ब्राह्मण समाज की कुलदेवी। दधी माता नागौर में दादीच ब्राह्मण समाज की कुलदेवी। करणी माता बीकानेर में चारणों की कुलदेवी। करणी माता बीकानेर में चारणों की कुलदेवी। सुगाली माता पाली में आउवा के ठाकुरों की कुलदेवी। सुगाली माता पाली में आउवा के ठाकुरों की कुलदेवी। सिकराया माता झुंझुनू में खंडेल वालों की कुलदेवी। सिकराया माता झुंझुनू में खंडेल वालों की कुलदेवी। सचिया माता ओसिया ओसवाल जाति की कुलदेवी। सचिया माता ओसिया में ओसवाल जाति की कुलदेवी। चौथ माता सवाई माधोपुर में कंजर समाज की कुलदेवी। चौथ माता सवाई माधोपुर में कंजर समाज की कुलदेवी। शीतला माता चाकसू में बच्चों की माता।
शीतला माता चाकसू में बच्चों की माता, आई माता बिलाड़ा में सिक्की जाति की कुलदेवी, आई माता बिलाड़ा में सिक्खी जाति की कुलदेवी। और दोस्तों ये होती है राजस्थान की संपूर्ण लोक देवियाँ। जहाँ तक मेरा अंदाज़ा है यहाँ से शायद ही कोई ऐसा क्वेश्चन होगा जो RAS लेवल में भी बाहर जाएगा। अगर आपको ये भी याद है तो लगभग राजस्थान का कोई ऐसा एग्ज़ाम नहीं है जो आप gk के दम पर कंप्लीट ना कर सको। अगर आपको अच्छी लगी तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करो। मैं Devendra kumar trivedi आपका धन्यवाद करता हूँ।